आज हम आपको top ten NIT college के बारे में बताते हैं, उसकी एनआईआरएफ रैंकिंग और इसमें आपको मैकेनिकल ब्रांच में किस रैंक तक जेई के बेस पे एडमिशन मिलने वाला है वो भी हम आपको दिखाने वाले हैं। उससे पहले हम आपको दिखा दें, यहाँ पे जो रैंकिंग लिखी हुई है नाइन, ट्वेल्व, सिक्सटीन, ट्वेंटी वन, ये 2023 के अकॉर्डिंग इसकी एनआईआरएफ रैंकिंग लिखी हुई है। इसके बाद हम आपको दिखाते हैं मैकेनिकल ब्रांच आपको जेई के किस रैंक तक मिलने वाला है कैटेगरी वाइज। आइए एक एक करके हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख लीजिए top ten NIT college हमने लिया है। यहाँ पे आप एक एक करके देख सकते हैं किस कैटेगरी में किस रैंक तक आपको इस college में एडमिशन मिल सकता है। आइए हम आपको दिखाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं ओपन के लिए दिया हुआ है तेरह हज़ार चार सौ बानवे, ये त्रिचीवल्ली NIT college का है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ओपन के आगे एफ लिखा हुआ है, इसका मतलब ये फीमेल के लिए है, जो गर्ल्स हैं उनके लिए ये दिया हुआ है। ये ऑल इंडिया कोटा का रैंकिंग हम आपको दिखा रहे हैं। ओपन गर्ल्स के लिए दिया हुआ है twenty one thousand eighty one दिया हुआ है, ई डब्ल्यू एस के लिए अट्ठारह हज़ार नवासी दिया हुआ है और ओ बी सी के लिए twenty one thousand one hundred forty दिया हुआ है, एस सी के लिए सिक्सटी फोर थाउजेंड सेवेंटी है और एस टी के लिए eighty nine thousand nine hundred seventeen दिया हुआ है। इसी तरह से आप देख सकते हैं ये कर्नाटक का है, ओपन के लिए दिया हुआ है पंद्रह हज़ार उनसठ है, ओपन फीमेल के लिए दिया हुआ है इक्कीस हज़ार दो सौ तिहत्तर, ई डब्ल्यू एस के लिए बीस हज़ार छियालीस दिया हुआ है, ओ बी सी के लिए इक्कीस हज़ार पाँच सौ एक, एस सी के लिए दिया हुआ है नब्बे हज़ार चार सौ छत्तीस, एस सी के लिए दिया हुआ है S T sorry S T के लिए दिया हुआ है एक लाख चार हज़ार दो सौ चार दिया हुआ है। इसी तरह से आप देख सकते हैं उड़ीसा का यहाँ पे दिया हुआ है, ओपन के लिए है बाईस हज़ार सात सौ अस्सी, ओपन गर्ल्स के लिए दिया हुआ है पैंतीस हज़ार छः सौ चौंसठ, ई डब्ल्यू एस के लिए दिया हुआ है पच्चीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस दिया हुआ है, ओ बी सी के लिए दिया हुआ है सत्ताईस हज़ार आठ सौ सैंतीस, एस सी के लिए सतासी हज़ार चार सौ बयासी, एस टी के लिए एक लाख छः हज़ार नौ सौ उन्नीस दिया हुआ है। NIT Warangal का यहाँ पे देख सकते हैं ओपन के लिए दिया हुआ है, ओपन फीमेल के लिए दिया हुआ है, E W S, O B C, S C के लिए यहाँ पे दिया हुआ है। तो आप एक एक करके इसी तरह से top ten NIT college की रैंकिंग देख सकते हैं। आपको मैकेनिकल ब्रांच इसमें किस रैंक तक किस कैटेगरी में मिलने वाली है, एक एक करके हम आपको आगे भी दिखाते हैं। ये फिफ्थ नंबर पे है NIT college, इसके बारे में आप देख सकते हैं ओपन के लिए पच्चीस हज़ार सात सौ चौबीस, ओपन फीमेल के लिए अड़तीस हज़ार एक सौ चौरानवे, ई डब्ल्यू एस के लिए अट्ठाईस हज़ार नौ सौ इकसठ, ओ बी सी के लिए बत्तीस हज़ार पाँच सौ संतानवे, एस सी के लिए एक लाख छः हज़ार नौ सौ सैंतीस, एसटी के लिए गया हुआ है एक लाख तीस हज़ार एक सौ अड़तालीस। इसी तरह से यहाँ पे दिया हुआ है सिलचर के लिए, nit जो सिलचर है यहाँ पे आप देख सकते हैं ओपन के लिए बयालीस हज़ार सैंतालीस गया हुआ है, मैकेनिकल ब्रांच ओपन फीमेल के लिए है सत्तावन हज़ार आठ सौ पचपन, ई डब्ल्यू एस है चवालीस हज़ार दो सौ तैंतीस, ओ बी सी है पचास हज़ार एक सौ पंद्रह, एस टी है एक लाख तीस हज़ार पच्चीस, एस टी है एक लाख चौहत्तर हज़ार पाँच सौ पैंतीस तक ये चला गया है। सातवें नंबर पे आता है nit पटना है, ओपन के लिए गया हुआ है बयालीस हज़ार तीन सौ पच्चीस, ओपन फीमेल के लिए साठ हज़ार चार सौ उनतीस, ई डब्ल्यू एस चौवालीस हज़ार तीन सौ पैंतालीस गया हुआ है, ओ बी सी के लिए गया है इक्यावन हज़ार एक सौ नौ, एस सी के लिए गया है एक लाख छियालीस हज़ार एक सौ और एस टी में चला गया है दो लाख बीस हज़ार उनतालीस। ये लास्ट राउंड जो सी सेव राउंड का होता है उसका हम आपको कट ऑफ दिखाए हैं। ये टोटल क्लोजिंग रैंक के बारे में है। तो 2024 में जब आप अप्लाई करेंगे तो इस रैंक तक के बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ आठवें नंबर पे कुरुक्षेत्र है, यहाँ पे जो गया हुआ है रैंकिंग, इसकी क्लोजिंग रैंकिंग ओपन के लिए उनतीस हज़ार आठ सौ सत्तर, ओपन फीमेल के लिए इकतालीस हज़ार पाँच सौ उन्नीस, ई डब्ल्यू एस के लिए चौंतीस हज़ार तीन सौ बावन, ओ बी सी के लिए चौंतीस हज़ार पाँच सौ नौ, एस सी के लिए एक लाख सत्रह हज़ार चार सौ सत्रह है और एस टी के लिए एक लाख अड़सठ हज़ार नौ सौ संतानवे गया हुआ है। और यहाँ पे आपका नाइन नंबर पे है रायपुर, ओपन के लिए गया हुआ है चौवालीस हज़ार चार सौ तीस, ओपन फीमेल के लिए है सत्तावन हज़ार छः सौ सैंतीस और ई डब्ल्यू एस के लिए गया हुआ है सैंतालीस हज़ार एक सौ तीस, ओ बी सी के लिए गया हुआ है बावन हज़ार चार सौ पैंतीस, एस सी के लिए गया हुआ है एक लाख चौवालीस हज़ार चार सौ उनतीस, एस टी के लिए गया हुआ है दो लाख एक हज़ार छः सौ इकतीस। दसवें नंबर पे आता है मेघालय। इसमें जो आपकी क्लोजिंग रैंक गई हुई है सी सेब राउंड में, यहाँ पे आप देख सकते हैं ओपन के लिए तिरसठ हज़ार एक सौ छब्बीस है, ओपन फीमेल के लिए है बानवे हज़ार नौ सौ अड़सठ, ई डब्ल्यू एस अड़सठ हज़ार अट्ठारह गया हुआ है, ओ बी सी के लिए है सत्तर हज़ार एक सौ बयासी, एस टी के लिए है सॉरी एस सी के लिए है एक लाख अट्ठासी हज़ार दो सौ उन्नीस, एस टी के लिए तीन लाख चौवालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे। ये सबकी क्लोजिंग रैंक है। आप सी सेब राउंड में जाके ऑफिशियल वेबसाइट पे भी चेक कर सकते हैं। ये सबकी सी सेब राउंड में क्लोजिंग रैंक यहाँ तक आई हुई है। तो अगर आप 2024 में अप्लाई करना चाहते हैं तो इस रैंक तक के बच्चे इन इन college में अप्लाई कर सकते हैं मैकेनिकल ब्रांच के लिए।